हे गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों redmi k20 pro में हाल ही में miui 12 का update मिल चुका है। आज के इस वीडियो में हम उसी update में हुए कुछ चेंजेस और मिले कुछ न्यू features के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। features मिले हैं और जो भी चेंजेस हुए हैं इन्हें मैंने वीडियो में नंबर वाइज बताया है। दोस्तों पहले बात कर लेते हैं features की। दोस्तों हमें जो पहला फीचर मिलता है वो है मल्टी विंडो सपोर्ट का। जी हाँ दोस्तों, इस बार हमें मल्टी विंडो का नया फीचर इस miui 12 में मिल जाता है। मेरे हिसाब से ये फीचर काफ़ी यूजफुल और अच्छा है। हम टोटल तीन तरीकों से मल्टी विंडो में जो है हमारे ऐप को ओपन कर सकते हैं। पहला तरीका यह है कि कंट्रोल सेंटर में जाकर टॉगल पर क्लिक करके हम इसे इनेबल कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि रिसेंट टास्क में अगर हम ऐप को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो वहाँ हमें मल्टी विंडो का ऑप्शन मिल जाता है। तीसरा तरीका ये है कि जब भी हमें कोई नोटिफिकेशन रिसीव होती है तब हम उस नोटिफिकेशन को लॉन्ग प्रेस करके स्वाइप डाउन अगर करेंगे तो हमारा जो ऐप है वो मल्टी विंडो में ओपन हो जाएगा। बॉटम राइट से हम विंडो की साइज को एडजस्ट कर सकते हैं और इसे बंद करने के लिए सिंपली हमें विंडो के बॉटम से ऊपर की तरफ स्वाइप करना है। तीसरा जो नया फीचर हमें मिलता है वो है सुपर वॉलपेपर का। थीम्स के अंदर हम वॉलपेपर में जाएंगे तो यहाँ हमें एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा सुपर वॉलपेपर नाम से। इसे ओपन करेंगे तो यहाँ हमें दो सुपर वॉलपेपर मिल जाते हैं। ये वाले वॉलपेपर काफ़ी कूल लगते हैं। चलिए इन्हें अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने पर जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कितना कूल ये वाला वॉलपेपर लग रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों चेंजेस की। दोस्तों पहला जो चेंज हुआ है वो हुआ है नोटिफिकेशन पैनल में। नोटिफिकेशन पैनल को इस बार पहले से काफ़ी क्लीन बना दिया है। इस बार इसे सेपरेट कर दिया है। मतलब अगर यहाँ मिडिल से स्वाइप डाउन करेंगे या तो टॉप लेफ्ट से करेंगे तो केवल नोटिफिकेशन पैनल ओपन होगा, और अगर हम कंट्रोल सेंटर ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए टॉप में राइट साइड से स्वाइप डाउन करना पड़ेगा। अब इन टॉगल्स को भी आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं। इन टॉगल्स के बॉटम राइट में अगर हम क्लिक करेंगे तो यहीं ये एक्सपेंड हो जाएंगे और यहीं से हम सेटिंग्स वगैरह कर सकते हैं। अगर हम इन्हें ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो सिंपली इन पर क्लिक करके कर सकते हैं। ओवरऑल नोटिफिकेशन पैनल को काफ़ी कूल बना दिया है, काफ़ी अच्छा फील होता है यार अब इसे यूज़ करने में। अब दूसरा जो नया फीचर हमें मिलता है वो मिलता है कैमरे में। कैमरे में हमें एक व्लॉग का ऑप्शन मिल जाता है जिससे कि हम व्लॉग शूट कर सकते हैं। वैसे शूट तो हम नॉर्मल मोड पर भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ फिल्टर्स वगैरह हमें मिल जाते हैं जिससे व्लॉग को हम थोड़ा और अच्छा बना सकते हैं। दूसरा जो चेंज हुआ है वो हुआ है सिक्योरिटी ऐप में, जो कि हर बार होता है। जब छोटा से छोटा update भी आता है तब भी सिक्योरिटी ऐप में कुछ ना कुछ तो चेंज होता ही रहता है, लेकिन इस बार एनिमेशंस बहुत ही शानदार लग रहे हैं। तीसरा जो चेंज हुआ है वो हुआ है कैलेंडर ऐप में। इसका भी लुक और फील पहले से काफ़ी बेहतर कर दिया गया है। इस बार इस ऐप में भी हमें नए एनिमेशंस मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं। आप खुद देख सकते हैं एनिमेशंस यार इस बार बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहे हैं।
चौथा जो चेंज हुआ है वो है कैमरा ऐप में। इसका भी इंटरफेस पहले से बदल दिया गया है। अब प्रो मोड हमें सबसे पहले देखने को मिल जाता है और फिर वीडियो मोड, फोटो मोड और पोर्ट्रेट मोड वगैरह मिल जाते हैं। टॉप में हमें कुछ इस तरीके से नए लुक के साथ मोर ऑप्शंस मिल जाते हैं। प्रो मोड में हमें फीचर्स वही सब मिल जाते हैं जो कि पहले थे। वीडियो मोड में भी हमें ठीक वैसे ही ऊपर की तरफ नए लुक के साथ मोर ऑप्शंस मिल जाते हैं। सेटिंग्स में हमें एक नया कस्टमाइज करके ऑप्शन मिल जाता है, जिसे यूज़ करके हम थीम वगैरह को तो चेंज कर ही सकते हैं, साथ ही कैमरे के लेआउट वगैरह को भी अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पांचवा जो चेंज हुआ है वो है नोट्स ऐप में। इसका भी लुक थोड़ा सा चेंज किया है और एनिमेशंस वगैरह काफ़ी अच्छे हो गए हैं। अब जो छठा चेंज आया है वो आया है गैलरी ऐप में। अब इसमें हम अपने हिसाब से किसी भी फोल्डर को ड्रैग करके मूव कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सातवां जो चेंज किया है वो किया है सेटिंग्स में। सेटिंग्स को पूरा एक नया लुक दिया है, बहुत ही अच्छे से सबको एडजस्ट किया है और एनिमेशन से इसे और भी कूल बना दिया है। सिम कार्ड, साउंड प्रोफाइल्स वगैरह इन सब में आप देख सकते हैं सब कुछ एकदम क्लीन कर दिया है। आठवां जो चेंज आया है वो है डार्क मोड में। इस बार वॉलपेपर को हम डार्क मोड के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। डार्क मोड को काफ़ी सिंपल इस बार बना दिया है। यहाँ से इंडिविजुअल किसी ऐप के लिए डार्क मोड हम इनेबल कर सकते हैं। हालांकि कुछ ऐप इसे सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी मोस्ट ऑफ दी ऐप्स इसे सपोर्ट करते हैं। इस प्रकार इस वीडियो में हमने miui 12 में मिले न्यू फीचर्स और चेंजेस के बारे में बात की। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ को देखने के लिए अपने भाई के चैनल VL technical को सब्सक्राइब कर घंटी बजा दीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।